मैं कविता पढ़नेग लिए मंच पर क्यों आया इसका वज़ा है और अंतिम रचना आपको सुनाता हूँ इसकी वज़ा यह है कि कोई भी योजना सरकार की आई खास करके पुलिस के लिए तो हमारे जो कभी भाई है इन्होंने अच्छा नहीं कहा जब 100 नंबर आई और जनता ने कहा कि नई नई गाड़ियां आ गई है और 100 नंबर लगाओ तो तुरंट पुलिस आ जाती है दस बंदरा मिनट में तो यही बिहारी लाल नंबर यह पीछे बैठे है यह कहा हाँ 100 रुपया दैदर तो फिर चली जाती है और फिर जब एंटी रुमियों आया तो यह कहने लगे कि जिनकी अपनी होई नहीं रही है वो दूसरे खोने नहीं देंगे तो ऐसा नहीं है भाई यह 112 नंबर जो 100 नंबर है यह जनता को समस्या से मुक्ति दिलाने के लिए है जनता परेशान नहो एंटी रुमियों है छेड़ खानी से मुक्ति दिलाने के लिए आप लोग जानते हो तो एक पहिरोडी रचना आपको सुनाता हूँ अपने माल का मैं परशार करूँगा प्रोडक्ट का मतलब परशार करूँगा और आपको आगे से पीछे तक जो लोग बैठे हो मज़ा आएगा इसकी फूल गारंटी है लेकिन मज़ा तभी आएगा जब एडवांस अपनी भी परशार कम पसल्ट करतीा है तो पहराएगा इसका मारेक लिए adapted करूदी तो आवत जावत राहुमेंद्जिण इलाका के रुपाजी आवत जावत राह में छेड़े इलाका के रुपाजी ए भोजी सव नंबर लागी कि ना लागी हल्ला ने ताली बजाओ भाई हल्ला थोड़े काम चलता है कि देखी देखी गाना गावें रोके खड़े राहबा सबक सीखावें कोई इनका यही चाहबा अल्लात के भूखें हैं तही जारे लाते से हुई है राजी ए भोजी सव नंबर लागी कि ना लागी हाँ आप बदल लिका जब लिखा रहा तो सव नंबर रहा भईया है और तुम्हारे तुम्हारे कि फटी जीन्स टीशाट पायनकर घूम रहे लॉंडे जो ना अब इन्हों के लिए का एक परी ना कि फटी जीन्स टीशाट पायनकर घूम रहे और नसा इसक का लगा नसे में जूम रहे और काल बीडियों पर करते हैं लैला से और मोबाइल रात रात भर चूम रहे और देखा जो तुझे कैसे दिल ये बेकरार न हो और गयर मुम्किन है तुझे देखूं और प्यार नहों तो घूम गाली चार और तनिक नहीं देरबा लुच्चा लफंगा केरी अब नहीं खैरबा आई गए इक फोन पे हमरे देखा दरोगाजी ए दरोगाजी अरे गुंडा भागी की ना भागी आई गई पूलिस देखो बदल गया मैं चिरे आई गई पूलिस देखो बदल गया मैं चिरे भागी नहीं पहले गुंडा होई गई लिक के चिरे पकड के लई जा थाने रपट लिखा दे जी ए दरोगाजी अरे पटा बाजी की ना भाजी तो बहुत कभी के नीचे लगा लिए न तो ये हिंदवानी है नहीं ये मुसल्मानी है मगर इमान सच कहता हूँ मेरा खान दानी है बराबर है मेरी नजरों में असफाक और विश्मिल हरी कत्रा लहू का मेरे बस हिंदोस दानी है बस जैसे बजाए और इसे बजाए दियो सब समार दे परसान नहों तो लोग और हम तो खामोसिक साथ बैठे रहें पता नहीं का का बताएगे इस्त्री लिंग बताएगे पता नहीं का का बताएगे जतना कुछ हमार है सब इस्त्री लंग बताएगे सब कुछ इस्त्री लिंग बताएगे हम एक वले एक चीज बतावा चाहिए कि हमरे पास एक डंडा है उकर लिंग ही बताएदे बस और दादा बनारस की धर्तिक प्रडाम करेथे प्रडाम करेथे बाबा भोले नात का परदाम करिए है आप सब के उपस्थिती का दादा साडदादक परदाम करिए और जो भी बरिश्ट लोग बैठे हैं सब का परदाम करिए है और महीं कहा जाई थे कि जैसे दादा हमका उठाइन है हम तो खामोश बैठे रहें तो भगवान से प्रादना करेते हैं, भोले नाज से प्रादना करेते हैं, कि जैसे दादा हमका उठाईन है, ऐसे भगवान तुम इनका उठाओ, जैसे उठाईन है, इसे इनका उठाओ, तो चलो एक और सुनाईती तब फिर हसाई, कि कायम जहां में अजल का निशान रहेगा कायम जहां में अजल का निसान रहेगा दिल में हमारे प्यार और इमान रहेगा अमरीका चीम दुनिया में रहे न रहे कायम हमेशा अहले हिंदुस्तान रहेगा केवल दुई सेर जानिता सुनाई चुक्या दुई सेर जानिता हम सुनाई चुक्या है और अच्छा तो लो ऐसा बताओ ना लड़िकें मा बड़ी घबराइट रहा थी है कि कच्छा दस की परिक्षा गलेके कच्छा दस के लड़िकें बहुत परसान रहाते हैं कईसे पास होंगे कईसे पास होंगे तो हम लड़िकें से बतावा चाहिए थे का अच्छा दस की परिक्षा मा घबराय जैसे कुछ नहीं है बहुत आसान परिक्षा है हम खुदे दस बार दिये हैं ऐसे हसा कर यह मज़ा आई बिल्कुल पूरा फोल फोल फार्मा कि दसली में दसली बार फेल होने पर पिता जी ने कहा नालायक तुझे सरम नहीं आई है परोष के सरमा जी की लड़की को देख पूरे सहर में फश्ट आई है मैंने कहा बापू तुम्हारी बात मान मान के ही यह सारे खेल हुए है अब सरमा जी की लड़की को हम क्या देख है अरे उसी लड़की देख देख के तो हम दास साथ से फेल हुए है सो रहे थे क्लास में टीचर ने जगाया क्यों आते हो इस्कूल उन्होंने पूंचा तो मैंने बताया कि आप तो गुरुजी खाली खुर्पयाज के लिए जाने जाते है और हम तो इस्कूल केवल बिद्ध्या के लिए आते है टीचर ने कहा एक्जाम के बाद रिजल्ट पे रोते हो बिद्ध्या चाहिए और क्लास में सोते हो मैंने कहा गुरुजी तुम्हारी बुद्धी सठी आई है और ठीक से देखो आज बिद्ध्या श्कूल नहीं आई है और अभी संकर कैमूरी दादा निजामत कर रहे थे तो एकताप पर मरने की बात कर रहे थे हम सीधा साथे आदमे हैं हम भी समझे किसे एकताप मरने की बात करते हैं फिर ही बताए कि हम बुजर्ग हैं आदरणी है तिवारी दादा सुधामा तिवारी जी गुरु जी ये भी बुजर्ग लेकिन हमारे देश में जो बुजर्ग हैं किसी से कम नहीं है तो अपने बुज़र्गों के लिए जवादिल बुज़र्गों के लिए कहना चाहता हूँ कि दबे वो पाउँ चलते हैं मगर आहट नहीं जाती दबे वो पाउँ चलते हैं मगर आहट नहीं जाती बुढापे में भी सेरों की गुर्रहट नहीं जाती और बुढापा जीते हैं ऐसे जवानी च्छाई हो जैसे ये मिर्चे सूख जाते फिर भी कलवाट नहीं जाती और अगला सेर सुनिएगा कि रखा हो दूर भठी से रखा हो दूर भठी से तब भी छूना नहीं चाहिए रखा हो दूर भठी से तब भी छूना नहीं चाहिए बहुत ही देर तक लोहे की गर्माहट नहीं जाती और जैसे हमको यहां बुलाए आप लोग काली बजाए आप तो एकदम दिल खुश हुआ कि यह मुहबद देखके आपकी और मुहबद एकदम से अंदर जाग गई है अब दिल में भावना उत्पन हुए है भावना यह उत्पन हुए है कि जैसे आज आज आपके बीच में यहां आया हुआ हूँ ईश्वर अल्लाह आपके लिए भी ऐसा दिल लाए जैसे आप यहां बजाते हो भागवान वो दिन आऊ है कि हम भी बजाँ भागवान वो दिन आऊ है कि हम भी बजाँ है तो मैंने कहा बहुत जो है अफवा है कि पुलिस इंट्रोगेशन करती का करती है कोई कहता यह मारती वो मारती आइसा नहीं है हर बार मारक्री ठीकारण नहीं होता है एक इनट्रोगेशन की کہानी आप लोगों सुनाता हूँ दादा पीछे आवाध जा रही आप लोगन का कि पकड़ा गया बदमास बहुत ही सातिर अपराधी था जेल तोलने हत्या करने डाके मारने का आधी था यू तो कर चुके थे तमाम पुलिस वाले उससे अपनी भासा में पूश्टाश मगर उगलवा नहीं पाये थे उससे न कुछ आम न कुछ खाश चल चुके थे उस अपराधी पर लाठी डंडे पटे जूते लाथ चुप चुप तमासा देख रही थी क्या क्या हवलात फिर एक दरोगा जी बोले यह ऐसे नहीं बताएगा फिर एक दरोगा जी बोले यह ऐसे नहीं बताएगा इसको करेंट लगाओ तो एक अधिकारी बोले नहीं नहीं करेंट परेंट रहने दो ऐसा करो धर्मराज को गुलाओ धर्मराज हमारा नाम है आप लोग जानी रहें इसके बाद उस बदमास से पूस्ताज का जिम्मा मेरे सर पर आये मैंने दो कपचाई एक अपने लिए एक उस बदमास के लिए वंगाया मैंने का घबराओ मत घबराओ मत मैं मार पीट नहीं करता सिर्फ हस्ता और मुश्कुराता हूँ तुम चाय पियो मैं तुम्हें अपनी एक कविता सुनाता हूँ फिर मैंने उसको सुनाई अपनी एक गजल कुछ रुबाई सुनते सुनते उस बेचारे की आखे भर आई थी ठंड़क था जनवरी का महीना एक घंटे में हो गया पसीना पसीना और हाथ जोड कर मुझसे बोला कि गुरुजी आपके सामने मेरा तजुर्बा बहुत ही कच्चा है और आपकी कविता सुनू अरे उससे तो उधर लाज जूता खालू वही अच्छा है मैं कड़क कर बोला मैं कड़क कर बोला कि अगर तु नहीं बताएगा तो तुझे और कविता सुनाऊंगा वह हाथ जोड कर बोला माई बाब मेरे भेबाल बच्चे है मैं सब कुछ बताऊंगा बता दिया उसने फिर मुझे सब कुछ बात में मार पीट नहीं करता हूं मैं सिर्फ कविता सुनाता हूं हवालात में आगे की बात फिर कभी बताऊंगा गजब हो गया पिछली रात में एक कईदी मर गया थाने की हवालात में मुसीबत भारी क्या क्या बताएं जाज करने कप्तान साब थाने पर आये उन्होंने पूछा क्या इसे किसी ने पीटा था या करेंट लगाया था सिपाहियों ने का नए शाहब न तो किसी ने पीटा था न करेंट लगाया था मगर इसे कौतवाल साबने सारी रात अपनी कविता सुनाया था हमारी हमारी डिवटी में कोई नहीं लोप है मर गया कर दिये इनकी कविता का प्रकोप है कप्तान साब ने कहा तुम्हें फासी का दंड मिलेगा बहुत सुनाते हो कविता सबका मज़ा एक साथ मिलेगा मैंने का हुजूर मैंने का हुजूर मैं मरने के पहले अपने अंतिमिच्छा वाले अधिकार को भुनाना चाहता हूँ मैं अपने अंति-भिच्छवाले अधिकार को भूनाना चाहता हूं और मेरे हुजूर बूरा नमाने तो आज राध यही कविता मैं आपको सुनाना चाहता हूं मेरी बाते सुनकर वो बोले कि मुझे तेरी बातों में एक नया जोस नज़र आता है और चलिए, जैसे रामलीला आप लोग कराते हैं, अप संबेवा कराते हैं, तो अईसा नहीं है कि आप ही लोग कराते हैं, थाने में हम लोग भी कफशंबेलन कराते हैं, तो जो कफशंबेलन कराया हमने, उसमें क्या हुआ, फिर रामलीला कराया, उसमें क्या हुआ, मैं बताता हूँ आपको, एक्शुआल में, पिछले दसाराक टाइम में, लोगों ने जनटा ने डिमांड कर दी कि मतलब थाने में कब्समेलन होना चाहिए हमने जिससे जिससे बात किया कोई कभी यहां त्याग तपश्यक बात करते हैं लेकिन यह पेमन्ट में कोई रियायद नहीं करते हैं आप लोग जानते हुआ जो सायर आयद है किसी ने दस जार किसी ने पंद्रह जार सभेरा हुआ जब यह लोग चलने लगे तो इनका जो भी पेमेंट होता था दास जार पंदरा हजार सब का दे दिया गया बहुत खुश हुए जय जय कार करते हुए चलने लगे वा भाई को तवाल साब बहुत अच्छा रहा चलने लगे कहने बहुत अच्छा जो पूलिस लगवा दिया हमने चेकिंग लगवा दिया जिसके पास जो कागज नहीं था उस कागज में फसने लगे चालान चालान में फसने लगे महेंगे महेंगे चालान होने लगे तो फिर इन्होंने जो हमसे लिया था दस जार पंदरा जार पांस जार इन्होंने धीरे धीरे करके ह तो तुसी आ रहे हैं इन्हों ने कहा हमसे कि भाई या बाकी तो सब ठीक है चोटे भाई हैं हमारे ये का बाकी तो ठीक है जब लेकिन पैसे वापस ही लेना था तो मालिक आप दिये का है हम कभी जी बात सुनो हमारी जो हम दिये थे ना है वो हमारा फर्ज था वो हमारा चलिए कि मैंने अपना पैर खुद कुलहाली पर चलाया था इस बार थाने पर मैंने राम लीला कराया था कलाकारों के लिए मैंने भानमती का कुनबा जोड़ा था कही का इड कही का रोला था मेरी धरम पत्नी जी कैकेई और मैं राजा दसरत बना था एक तो राजा दूसरे कोतवाल इसलिए बेवजा अकड़ा और तना था राम लीला सुरू हो उससे पहले मेरी धरम पत्नी जी अपना नाटक मचाने लगी और मेरी दो और पत्नी बनने आई महिला कलाकारों को बेलन मा संजोने नहीं दूँगी भले ही नाटक है मगर जीते जी किसी और की होने नहीं दूँगी उन बेचारियों को बचाने को हम भी अड़ गए दस-बीस बियलन तो हमको भी अबज़े पड़ गए थाने की महिला कांस्टेबिल जो बनी थी सीता उन्होंने राम बने सिपाही का दिल कुछ इस तरह से जीता कि तुम मुझे सोने के हिरन उरन में मत उलजाओ तुम मुझे सोने के हिरन उरन में मत उलजाओ और दिलवा सकते हो तो इस दसरत बने कोतवाल से मुझे साथ दिन की छुट्टी दिलवाओ इस बार की राम लीला में मेरा सब कुछ बंटाधार हो गया क्योंकि संजीवनी बूटी लेने गया हनुमान बना कैदी बीच रास्ते से ही फरार हो गया अचा पहुंच गया पीछे भी पहुंचा एक बार इनके लिए भाई तालिव जाए तो पीछे बतारे पहुंच गया है